Hello friend, Neena education के आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं समाजशास्त्र के अंतर्गत मौलिक अवधारणाएँ। मौलिक अवधारणाओं में हम लोग सबसे पहले समाज का अध्ययन कर रहे हैं। इसकी एक क्लास हो चुकी है जिसमें मैंने आपको समाज के बारे में बताया और आज की क्लास में हम लोग समाज की विशेषताओं के बारे में पढ़ेंगे। समाज की विशेषताएँ जो हैं बहुत सारी हैं, तो एक क्लास में ये कंप्लीट नहीं हो पाएगा, तो आज की क्लास में मैक्सिमम हम लोग करने का प्रयास करेंगे क्योंकि हम लोगों को समझते हुए पढ़ना है। तो चलिए देखें कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं समाज की जिसके बिना समाज की कल्पना नहीं की जा सकती। समाज और उसकी प्रकृति को समझने के लिए उसकी कुछ प्रमुख विशेषताओं पर विचार करना बहुत आवश्यक है और यही जो विशेषताएँ हैं इसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। ये सार्वभौमिक है। सबसे पहले जो इसकी विशेषता है वो है पारस्परिक जागरूकता। किसी भी समाज का हम जब हम अध्ययन करते हैं या फिर समाज की बात करते हैं तो पारस्परिक जागरूकता सबसे पहले आती है। इसका क्या अर्थ होता है इसे देखें। इसके अभाव में ना तो सामाजिक संबंध बन सकते हैं। पारस्परिक जागरूकता के अभाव में सामाजिक संबंध नहीं बन सकते और जब सामाजिक संबंध ही नहीं बन सकते तो समाज नहीं बन सकता। तो इसके अभाव में ना तो सामाजिक संबंध बन सकते हैं और ना ही समाज। जब तक लोग एक दूसरे की उपस्थिति से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से परिचित नहीं होंगे, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से परिचित नहीं होंगे, तब तक उनमें जागरूकता नहीं पाई जा सकती है। जब वो परिचित होंगे तभी एक दूसरे के बारे में जानेंगे और अंतःक्रिया भी नहीं हो सकती है। इसका अर्थ है एक दूसरे के बीच परस्पर होने वाली क्रियाएं वो भी नहीं होंगी। इस जागरूकता के अभाव में वे ना तो एक दूसरे से प्रभावित होंगे और ना ही एक दूसरे को प्रभावित करेंगे, यानी किसी के होने का नहीं होने का कोई फर्क नहीं होगा क्योंकि लोग प्रभावित ही नहीं होंगे, अर्थात उनमें अंतःक्रिया नहीं होगी। अतः स्पष्ट है कि सामाजिक संबंधों के लिए पारस्परिक जागरूकता का होना आवश्यक है। तो ये सम, समाज का सबसे जो आधार हम कहें तो यही है कि जब तक पारस्परिक जागरूकता नहीं होगी वो समाज संभव नहीं है। दूसरी जो बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है इसकी, समाज अमूर्त होता है। ये कोई वस्तु नहीं है जिसका कोई निश्चित आकार प्रकार हो। समाज व्यक्तियों का समूह न होकर उनमें पनपने वाले सामाजिक संबंधों का जाल है।
ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसे ध्यान से समझें। समाज केवल व्यक्तियों का समूह नहीं होता है, बल्कि उस समूह में जो व्यक्ति रहते हैं, उनमें जो आपसी जो सामाजिकता का भाव होता है, सामाजिक संबंध होते हैं, इनको, इनका जो एक जाल होता है, जो लोगों को एक दूसरे से जोड़ के रखता है, उसे ही समाज कहते हैं। तो सामाजिक संबंध जो होते हैं, वो दिखाई नहीं देते, वो अमूर्त होते हैं। इन्हें देखा नहीं जा सकता, छुआ नहीं जा सकता, केवल महसूस किया जा सकता है। तो संबंध जो होते हैं, केवल महसूस कर सकते हैं हम। अतः सामाजिक संबंधों के आधार पर निर्मित समाज भी अमूर्त होता है। तो जब सामाजिक संबंध अमूर्त हैं तो इनका जो इन पर आधारित जो समाज है, वो भी अमूर्त होता है। तो समाज का कोई निश्चित आकार प्रकार नहीं होता है। यह तो अमूर्त सामाजिक संबंधों की जटिल व्यवस्था है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यह अमूर्त सामाजिक संबंधों की जटिल व्यवस्था है। अब एक इनके बाद समाजशास्त्र के बात को देखें, उन्होंने क्या कहा? रियूटर ने, रियूटर के, के अनुसार या रियूटर ने क्या कहा कि जिस प्रकार जीवन एक वस्तु नहीं है, रियूटर ने कहा जीवन एक वस्तु नहीं है, जिस प्रकार से जीवन एक वस्तु नहीं बल्कि जीवित रहने वाली एक प्रक्रिया है, उसी प्रकार समाज एक वस्तु नहीं है बल्कि संबंध स्थापित करने की एक प्रक्रिया है। अतः स्पष्ट है कि समाज भी अमूर्त धारणा है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने क्या देखा कि समाज की का कोई निश्चित आकार नहीं होता। समाज में समानता एवं असमानता काफी महत्वपूर्ण विशेषता है समाज की, और इसे पूरे डिटेल से हम समझेंगे क्या है। समाज में हमें ये दोनों ही देखने को मिलते हैं, समानता भी देखने को मिलती है, विषमता भी या असमानता भी। साथ ही समाज के लिए ये आवश्यक भी है क्योंकि ये एक दूसरे के पूरक हैं, एक के बिना दूसरा संभव नहीं है। न तो किसी ऐसे समाज की कल्पना की जा सकती है जिसमें पूर्णतः समानता या पूर्णतः असमानता हो। तो समाज के लिए समानता और असमानता दोनों का होना आवश्यक है। समाज में समानता, जब तक लोगों में किसी न किसी मात्रा में समानता की भावना नहीं होगी तब तक उनका एक दूसरे से संबंधित या इकट्ठे होकर रहने का प्रश्न ही नहीं हो सकता। ऐसी स्थिति में समाज का निर्माण नहीं हो सकता। समानता होना क्यों आवश्यक है? क्योंकि जब तक समानता नहीं होगी, लोगों के आचार विचार एक से मिलेंगे नहीं। थोड़ी बहुत मात्रा में तो समानता होनी चाहिए, अगर नहीं होगी तो समाज का निर्माण ही नहीं होगा, क्योंकि बहुत समानता नहीं रहने पर लोग एक साथ नहीं रहेंगे, संबंधित नहीं रहेंगे, इकट्ठे नहीं रहेंगे, उनमें हमेशा संघर्ष होगा। तो इसलिए समानता होना आवश्यक है। वहीं अगर हम समाज में असमानता की बात करें तो असमानता के साथ साथ समाज में भिन्नता भी पाई जाती है। एक साथ रहने पर, इकट्ठे रहने पर, समाज में रहने पर भी लोगों में भिन्नता पाई जाती है। अब मैकाइवर एवं पेज ने क्या बताया? यदि सभी लोग पूर्णतः समान होते तो उनके सामाजिक संबंध चींटियों या मधुमक्खियों के जैसे हो जाते, एक ही जगह। ऐसे दशा में आपसी लेन देन या पारस्परिक आदान प्रदान भी काफी कम होता। ये सभी जगह अर्थात परिवार, मित्र मंडली, समूह, समिति, समुदाय इत्यादि जगह ये चीज देखने को मिलती है। समाज में असमानता और समानता दोनों ही आवश्यक है। इसके आगे भी बहुत सारे पॉइंट हैं जो कि समाज की विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे और कोशिश करूंगी कि अगली क्लास में आपको विशेषताएं, समाज की जो विशेषताएं हम लोग पढ़ रहे हैं वो कंप्लीट हो जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स में ताकि और भी लोगों को हेल्प हो। पसंद आए वीडियो तो लाइक करें, कमेंट के माध्यम से बताएं कि आगे आप लोग क्या पढ़ना चाहते हैं या फिर कैसी लग रही है क्लास, कोई टॉपिक हो विशेष, जो भी जो भी विषय मैं पढ़ाती हूँ उसके अंतर्गत, तो बहुत अच्छा होगा। मैं कोशिश करूँगी कि उसे भी कवर कराऊँ। तो चलिए फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। धन्यवाद।